नमसकार दोस्तों, आप से भीका स्वागात है हमारे चनल ट्रेंदिंग ट्यूब में, मेरे नाम है विश्वा और इस वीडियो में मैं आपके सामने में एक प्रड़क्ट दिखाऊंगा जो की स्टेथस्कोप है दोस्तों वैसी गली स्टेथोस्कोप जनरली मेडिकल यूसेज में आता है मेडिकल डिवाइसे हैं और इन जनरल ये डॉक्टर, नर्सेज या फिर पैथलोजिस्ट या फिर आप मान सकते हैं इस स्पेसिफिक कैटेगरी का लोग इसको यूज करते हैं और इसका यूज बेसिकली आपको पता है कि ये बॉडी का इंटरनल ओर गन्स का साउंड को जहाता है Acoustic Stethoscope बोल के लिए नाम दिया जाता है Acoustic मतलब अंदर का internal organ का आवाज को सुनने के लिए यूज होता है In general, doctors लोग prefer करते हैं कि एक अच्छा stethoscope उनके पास हो ताकि वो clear noise, clear आवाज body का internal organ से सुन सके तो इसके related मैंने एक product, एक काफी अच्छा product मैंने आपके सामने में लेके आया है जो product आपको definitely doctors और nurses के लिए helpful होगा दोस्तों तो company का नाम है Meditive और मैंने एक company में normally मेरे पापा या फिर मेरे ससूर इनका generally high blood pressure आता है तो general purpose में हमें regularly check up करना हो रहता है blood pressure या फिर heart rates बगएरा तो मैं previously एक अलग company का जो stethoscope यूज करा थे लेकिन उसमें थोड़ा बहुत और noise था तो मैंने थोड़ा बहुत और research किया और एक अच्छा stethoscope मैंने order किया और अभी मुझे लगा कि ये definitely अच्छा product है मैं आपको बताऊंगा region इसमें सबसे पहले company का नाम बता दिया मैंने meditip model नमर है sth01 और इसमें पांस साल का warranty के साथ आता है दोस्तों सबसे important चीज़ जब आप stethoscope बगएरा खरीद रहे हैं आप personal use के लिए भी खरीद सकते हैं इसमें कोई problem नहीं है ऐसा नहीं कि खाली doctors ल चेस्ट पीस दोस्तों यह काफी ज्यादा sensitive चीज़ है जो चेस्ट पीस है दोस्तों यह काफी ज्यादा sensitive पीस है और यह अच्छा खासा stainless steel और solid material से बना हुआ चाहिए तभी यही आपका जो noise को recognize करता है और transmit करता है आपका earpiece के पास ठीक है तो यह सबसे अची important चीज होना और इसका जो build quality यह जो build quality stainless steel के साथ और जो material इसमें यूज होता है PVC यहां पर कहीं पर अकर noise का leakage होगा तो आपको noise जो earpiece के पास पहुचने पाता है यह दोस्तों आप अच्छी तरी किसे देख सकते हैं यहां पर यह stainless steel का material से बना हुआ है इसमें अंदर के तरब लिखा इंडिया मेरी प्रड़क्त है definitely high acoustic sensitivity जो acoustic sensitivity का मतलब होता है जो जो noise को पास करके earpiece के पास ले जाता है PVC यह यूचेव ट्यूब बनना हो और इस ये यू से ट्यूब है आप देख सकते हैं यह यू इसे ट्यूब है सब्सी एर टिप्स इसके पास तेपस एर टिप्स बगारा जो यूज इस होता है सामें इस scriptures हैं श्बिक आपका कां में आंगें बैशीकल भättर यह असके यह जो एंगल है दोस्तों यह जनरली कोई-कोई डॉक्टर्स को नहीं प्रॉब्लम होता है कि उनका कान में ज़्यादा दर्द होता है तो इसमें ऐसे यह एंगल से बना हुआ है ताकि कान में अच्छी तरीके से बैट जाएगा दोस्तों ठीक है अब इसके अंदर में हमें ए काफी सॉफ्ट भी है और यहां पर लिखा गया मेडिटिव डिस्कवर पॉजिटिव लिविंग्स और यह मेडिटिव कंपनी है नॉर्मली मेडिकल रिलेटेड प्रडक्स मेडिकल रिलेटेड प्रडक्स बनाते हैं दोस्तों यह और एक बाद है आई-सो साटीफाइड है और प्राइस के बारे में इसका तो प्राइस मैंने पर्चीज किया था इसको करीब 1099 रुपीज में मैं इसको पहन के देखता हूं एक बार देख सकते हैं यहां पर यह अच्छी तरीके से मेरे कान पर यह फिट बाइट रहा है मुझे ज्यादा दर्द भी नहीं हो रहा है और कोई तिकत मुझे लँजर नहीं आ रहा है अगर मैं लॉंग टाइम के लिए यूज करूँ जो और जेनरली यह लॉंग टाइम के लिए थोड़ा बहुत आपका हां बीट बगएरा या फिर यह जेनरली आपको हां वर्ञ्ग्स के अंतर में कुई अगल लिक्वीड डिपोजिट हुआ है वह भी आप चेक कर सकते हैं या फिर इंटेश्य ट्रदू को भी चेक कर सकते हैं और गश्यक्स कर लिभी पर पर्षेश कह यह होगा आपको तो इस पर जा सकते हैं अगर कोई इंस्टुमेंट होता जिसमें क्या मैं आपको इसका जो साउंड को आपके पास पहुंचा पाता तो वह अच्छा होता लेकिन अनफर्चुनेटली वह पॉसिबल नहीं है और मैं आपको इतना भरुसा दे सकता हूं कि यहां पर इसका जो क्लारेटी है यह काफी अच्छा क्लारेटी है क्लारेटी प्रवाइड करता है इन टरम्स अफ डेलिवरिंग आपका जो नॉइज है इंटरनल ओर्गंस का नॉइज को ठीक है आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन सक्षिण में और वहां से आप पर सिच करिए और कुछ में डाउट सोगा दोस्तों कमेंट सक्षि करूँगा चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल अगर दबा दीजे ताक कि आपको नॉटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं नया वीडियो से अप्लोड करूँ थैंक्यू दोस्तों थैंक्स पर वाचिंग